आज मैं आप लोगों को सिखाऊंगा किस तरीके से Teachmint पर आप टीच कर सकते हो, कैसे आईडी जनरेट करते हैं उस पर और किस तरीके से आपको वहाँ टीच करना है। One by one step by step आप लोगों को सिखाऊंगा। आपको सबसे पहले क्या करना है, Teachmint app ऐप स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। जैसे मैंने डाउनलोड कर रखा है और उसको हम ओपन करके देखते हैं। तो Teachmint जैसे ही ओपन करोगे आपको सबसे पहले क्रिएट करना पड़ेगा अपना एक अकाउंट। ठीक है, ये मैंने ऑलरेडी अकाउंट क्रिएट कर रखा है। तो आपको एक अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा और उस अकाउंट में आप अपनी डिटेल डालोगे और जैसे ही डिटेल डाल दोगे, बहुत सिंपल है। डिटेल डालने के बाद में आप क्या कर सकते हो, यहाँ से क्लासरूम में जा कर के आप क्लास जनरेट कर सकते हो। और जैसे यहाँ पे अपना प्लस क्रिएट क्लासरूम लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा, यहाँ से क्लिक करके आप क्या कर सकते हो, क्लासरूम क्रिएट कर सकते हो और उसके साथ ही आप इनवाइट भी कर सकते हो। ठीक है, यहाँ से आप किसी को भी इनवाइट कर सकते हो थ्रू फेसबुक और व्हाट्सएप, और जो भी आप फेसबुक के ग्रुप्स हैं वहाँ पे आप इनविटेशन सेंड कर सकते हो। आपको एक्चुअल में करना क्या है, जैसे मैं यहाँ पे एक मैंने टेस्ट नाम से क्लासरूम बना रखा है और इसकी एक क्लासरूम आईडी आप लोगों को नज़र आ रही होगी। यहाँ इनवाइट स्टूडेंट लिखा हुआ है, अटेंडेंस लिखा हुआ है। इनवाइट स्टूडेंट करोगे तो इनवाइट स्टूडेंट करते ही आपके पास में अलग अलग इंटरफेस खुल जाएंगे कि किस जगह पे आप शेयर करना चाह रहे हो, व्हाट्सएप पे, ठीक है, इंस्टाग्राम पे या फिर फेसबुक पे। तो यहाँ से आप इनवाइट कर सकते हो। ये क्लासरूम आईडी है। अलग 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 क्लासरूम के लिए अलग अलग आईडी जनरेट होगी। जैसे अलग अलग मान लिया इलेवेंथ क्लास है या ट्वेल्थ क्लास है, उसकी क्लासरूम आईडी अपने आप जनरेट हो जाएगी, आपको जनरेट करने की ज़रूरत नहीं है। आप जैसे ही क्लासरूम जनरेट करोगे अपने आप ये आईडी जनरेट हो जाएगी। Teachmint पे आपको पढ़ाने का एक और जो बहुत ही इम्पोर्टेंट फ़ायदा है वो आप लोगों को बता देता हूँ कि यहाँ रिवार्ड भी दिए जाते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पे आप अगर देख पा रहे हो, मैंने ओपन किया है यहाँ Teachmint तकरीबन थर्टी थाउजेंड पर मंथ, आप देख पा रहे हो ऊपर लिखा हुआ है Teachmint हर महीने थर्टी थाउजेंड जो है विनर्स को कैश प्राइज़ देता है, कैश कूपन, कैश कार्ड देता है हर दिन। ठीक है, और ये स्क्रैच कार्ड एक्सपायर हो जाएगा दो दिन के अंदर अगर वो क्लेम नहीं कर पाते। तो यहाँ पे टॉप ट्वेंटी विनर्स की लिस्ट दे रखी है। जैसे जो टॉप ट्वेंटी विनर्स होते हैं वो उनकी लिस्ट है यहाँ पे Teachmint पे। और इसके साथ साथ जो भी टॉप होंगे उनको कैश प्राइज़ जो है Teachmint देता है। तो मेरे ख्याल से Teachmint बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है और इस प्लेटफॉर्म पे आपको ऑनलाइन क्लास कैसे लेनी है वो भी एक बार मैं आप लोगों को बता देता हूँ। जैसे ये एक टेस्ट क्लासरूम मैंने जैसे आपको पहले बताया था क्लासरूम क्रिएट कर रखी है। इस पे लाइव क्लास जैसे ही आप लेंगे तो इसमें लाइव क्लास गो लाइव के लिए ऑप्शन है। इसमें आप जैसे ही जाओगे आपको लैंडस्केप मोड और पोर्ट्रेट मोड दोनों खुल जाएगा, ठीक है। इसमें लैंडस्केप और पोर्ट्रेट मोड में आप जब टीच करोगे तो गो लाइव, लाइव जाने के बाद आप देखोगे कि यहाँ पे ऑप्शन नज़र आ रहा है, माइक नज़र आ रहा है, ठीक है, शेयर का ऑप्शन है, आप अपनी स्क्रीन शेयर कर सकते हो, वीडियो का ऑप्शन है, वीडियो बंद करना है तो इसको क्लिक कर सकते हो, माइक बंद करना है इसको बंद कर सकते हो, ऑन करना है ऑन कर सकते हो, ठीक है, और कैमरे को स्विच कर सकते हो। इसके अलावा एक ऑप्शन और भी है यहाँ पे, देखिए वीडियो क्लासरूम रिकॉर्डिंग का है, क्वालिटी मीडियम लो हाई रख सकते हो, सबको म्यूट करना है म्यूट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ चैट बॉक्स भी होता है, जैसे ही टैप करोगे यहाँ से कोई बच्चा आपको चैटिंग करना चाह रहा है, कोई मैसेज टेक्स्ट मैसेज कर रहा है तो वो यहाँ से कर सकता है, आप भी मैसेज रिप्लाई में कर सकते हो। टैप करते ही वापस अपनी स्क्रीन पे आ जाओगे, ठीक है। ये सारे फीचर्स इसमें होते हैं ऑनलाइन, ठीक है। क्लासरूम एंड करना है तो यहाँ से एंड कर सकते हो। फिक्स टाइम होते ही बच्चों के पास अपने आप मैसेज चला जाता है कि क्लासरूम आपका स्टार्ट होने वाला है, और जैसे ही आप ऑन होगे तो बच्चे अपने आप आपसे कनेक्ट हो जाएंगे। इसके साथ इसके अंदर जैसे ही आप ओपन करोगे तो यहाँ पे अटेंडेंस का आपको ऑप्शन नज़र आ रहा होगा। इसमें आप क्या कर सकते हो, अपने आप अटेंडेंस जो है डेली आप क्लास लोगे तो अटेंडेंस स्टूडेंट्स की आ जाएगी, परसेंटेज भी शो करेगा कि कितनी परसेंट उसकी अटेंडेंस रही है, ठीक है, लास्ट टाइम की जो आपने आपने क्लासेस लिए उसके अंदर। यहाँ से आप फ़ीस ऐड कर सकते हो, फ़ीस मंथली या पूरे कोर्स की फ़ीस ऐड कर सकते हो। यहाँ पे स्टार्टेड डेट एंड डेट, ये डेट आप डाल सकते हो कब से कब तक आप ये फ़ीस रख रहे हो, पर मंथ रखनी है तो पर मंथ, ठीक है। इसको सेव कर देंगे। उसके बाद में आप क्या करोगे, टाइम एडजस्ट करेंगे, मंडे ट्यूसडे वेंसडे, वीक के सेवन डेज़ यहाँ दे रखे हैं। इसमें आप अपना जो भी क्लास का टाइम है, जिस भी दिन आपको क्लास लेनी है, जैसे nine A M to ten A M यहाँ एक घंटे का दे रखा है। इसको एडिट करना है, ए एम पी एम करना है तो यहाँ से एडिट किया जा सकता है, ठीक है। तो ये आवाज़ आपको नज़र आ रही है, यहाँ से आप एडिट कर सकते हो। इसके अलावा और कैसे करेंगे, इसको अपडेट कर देंगे। अपडेट होने के बाद क्लासरूम टाइमिंग अपने आप एडजस्ट हो जाएगा। आप अपने बारे में यहाँ पूरा इंटरफेस डाल सकते हो कि कौन टीचर है, अबाउट क्लासरूम डाल सकते हो। उसके बाद आप जो भी लेक्चर लोगे उसका रिकॉर्डिंग इस इंटरफेस में आप लोगों को नज़र आएगा। जो भी आपने लेक्चर लिया ऑनलाइन उसको रिकॉर्ड कर सकते हो, और रिकॉर्ड करने के बाद क्या होगा कि उस लेक्चर का रिकॉर्डिंग आपको इस जगह पे नज़र आएगा, विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर आ जाएगा। उसके बाद आप अगर टेस्ट लेना चाहते हो तो यहाँ से टेस्ट क्रिएट कर सकते हो। पीडीएफ अगर आपके पास है तो यहाँ पीडीएफ भी डाल सकते हो, ठीक है।
और वो टेस्ट किस टाइम पे आपके स्टूडेंट्स को नज़र आए वो यहाँ पे टाइमिंग भी एडजस्ट की जा सकती है, और कितने टाइम के बाद में वो सीन ना रहे तो वो भी सारा कुछ इसमें सेटिंग है। उसके बाद पूरे स्टूडेंट्स की लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी, जितने भी स्टूडेंट आपको ज्वाइन करेंगे, एनरोल करेंगे, जिनको आप परमिशन दोगे, वो सारे यहाँ इन्वॉल्व होंगे। उसके अलावा जो भी स्टूडेंट आपसे चैट करना चाहेगा तो यहाँ से आपको चैट कर सकता है। ये चैट बॉक्स यहाँ क्रिएट हो जाएगा, जैसे आप व्हाट्सएप में चैटिंग करते हो ग्रुप के अंदर, उसी तरीके से पूरे स्टूडेंट्स का ग्रुप हो जाएगा इस क्लास का। यहाँ इस इंटरफेस में आप कोई नोटिस ऐड कर सकते हो, ऐड नोटिस आपको नज़र आ रहा है। यहाँ से जा कर के आप क्या कर सकते हो, कोई भी नोटिस जो आप क्लास के बारे में देना चाहते हो, जैसे कि आज की कोई क्लास नहीं लगनी है तो आप पहले ही बच्चों को नोटिस सेंड कर सकते हो। यहाँ पे आप नोटिस डालोगे, बच्चों के अपने आप नोटिस चला जाएगा। आपको पर्सनली किसी बच्चे को फ़ोन पे कांटेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, टेक्स्ट मैसेज करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ से अपने आप मैसेज चला जाएगा। यहाँ से आप असाइनमेंट वगैरह बच्चों को दे सकते हो। असाइनमेंट किस तरीके से देना है, पीडीएफ देना है या किसी भी तरीके से, यहाँ से आप असाइनमेंट जनरेट कर सकते हो। आपका स्टडी मटेरियल, कोई यूट्यूब चैनल का लिंक है आपका तो वो यहाँ डाल सकते हो, इमेज डाल सकते हो, कोई डॉक्यूमेंट आपके पास पीडीएफ फॉर्म में है वो यहाँ डाल सकते हो। ठीक है, तो ये सब यहाँ से बड़ी आसानी से किया जा सकता है। इसकी खास बात क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसके अलावा ये तो था क्लासरूम के बारे में। अब हम चलते हैं कि इसके बाद यहाँ पे ग्रो आपको नज़र आ रहा है, यहाँ आपकी साइट बना सकते हो आप। आपकी साइट पे कौन विजिट कर रहा है, कौन आपकी साइट पे इंक्वायरी ले रहा है, तो वो सारी चीज़ यहाँ पे आपको नज़र आएगी। ठीक है, वेबसाइट विजिटर विजिटर कितने हैं, कितनी एनरोलमेंट रिक्वेस्ट है, आपका एक कार्ड बन जाएगा। ठीक है, यहाँ पे डिजिटल पंपलेट भी बनवा सकते हो आप, यहाँ पे अलग अलग डिज़ाइन अपने आप शो कर देगा ये। ठीक है, और नेक्स्ट करोगे तो नेक्स्ट डिज़ाइन, नेक्स्ट करोगे तो नेक्स्ट डिज़ाइन आ जाएगा। इसी तरीके से बिजनेस कार्ड भी बन जाएगा। इसके अलावा फेस्टिवल कोई भी है, जिस दिन भी है उस दिन का फेस्टिवल ग्रीटिंग यहाँ क्रिएट हो जाएगा। आपकी यहाँ पे एक साइट भी बन जाएगी, वो साइट आप यहाँ शेयर कर सकते हो आप अपने किसी भी व्हाट्सएप ग्रुप में कहीं पे भी। और ये है एक सोशल प्लेटफॉर्म, जिस तरीके से आपका फेसबुक है उसी तरीके से ये एक सोशल प्लेटफॉर्म है, इंस्टाग्राम है जैसे। यहाँ पे अलग-अलग टीचर्स का पूरा अपना जो है ये कोई वीडियो का स्क्रीनशॉट शेयर करना हो गया, ठीक है, कोई क्वेश्चन शेयर करना हो गया या अपनी फ़ोटो वोटो शेयर करनी होगी, यहाँ से आराम से कर सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पे लाइक और व्यू करने के ऑप्शन है, शेयर करने का ऑप्शन है। तो ये सारा एक किस्म से जैसे आप फेसबुक चलाते हो ठीक वैसे ही यहाँ कम्युनिटी एक क्रिएट हो जाती है। लेकिन ये कम्युनिटी आपकी तभी ओपन होगी जब कम से कम आप दो घंटे का आप लेक्चर ले चुके होंगे Teachmint पे, उसके बाद ही ओपन होगी, तभी आप इसके ऊपर अपनी पोस्ट डाल सकते हो। ठीक है, तो मेरे ख्याल से आप लोगों को लगभग Teachmint पे कैसे पढ़ाना है वो सब समझ आ गया होगा। और अगर आपको सच में समझ आया है तो मैं चाहूँगा कि कम से कम ज़रूर से ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर ज़रूर करना। Thank you, good luck, have a nice day.